I welcome you all my dear student to my channel Ingenious Study. आज हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर 15 है, DAFFODILS की बुक है CLASS-6 की, ठीक है। तो ये इंग्लिश की बुक का चैप्टर नंबर 15 है स्टूडेंट, DAMON AND PYTHIAS। ये दो फ्रेंड्स है स्टूडेंट, डेमन और पिथियास दोनों क्या है, बहुत ही ज़बरदस्त फ्रेंड है, बहुत ही क्लोज फ्रेंड स्टूडेंट। और ये इनकी फ्रेंडशिप में वो एक दूसरे के लिए क्या कुछ करते हैं वो इस स्टोरी में हम देखने वाले हैं, ठीक है। A friend is need is a friend indeed. Indeed मतलब रियली। जो फ्रेंड होता है इन नीड, जरूरत के समय जो हमारा फ्रेंड होता है, हमारा साथ देता है ना, इज अ फ्रेंड इंडीड, वही हमारा रियल फ्रेंड होता है। जो आवश्यकता के समय, जरूरत के समय हमारी मदद करता है, वही हमारा रियल फ्रेंड होता है। एवरीवन लव्स देयर फ्रेंड्स, हर कोई अपने फ्रेंड को पसंद करता है ना, प्यार करता है, चाहता है ना। But how much does one do to help a friend who is in who is in need. लेकिन क्या बोला है, but how much does one, लेकिन कोई कितना कुछ करता है, डू मतलब करता है, टू हेल्प अ फ्रेंड, अपने फ्रेंड की हेल्प करने के लिए, हु इज इन नीड, जो जरूरत में होता है, जिसको जरूरत होती है ना। तो यहाँ पर वही बोला है कि फ्रेंड तो हम सब किसी के होते ही है ना, ठीक है, लेकिन आप अपने फ्रेंड की ज़रूरत में कितनी ज़्यादा मदद कर सकते हैं वो डिपेंड करता है कि आपकी दोस्ती कितनी गहरी है ना। Have you ever helped a friend in need. In need मतलब ज़रूरत में, क्या आपने कभी अपने फ्रेंड की उस ज़रूरत के समय उसकी हेल्प की है क्या, ऐसा वो बोला है ना। देखो आगे क्या है चैप्टर में। हम्म, ये एक प्ले है स्टूडेंट, नाटक है, है ना, जिसमें हम देखने वाले हैं क्या कुछ होने वाला है, ठीक है। किंग डायनासस क्या है, डियोनाइसस, डियोनाइसस ये राजे का, राजा का नाम क्या है, डियोनाइसस, है ना। वॉज एन एक्सट्रीमली रिच, बहुत ही रईस राजा था, एंड क्रूअल टायरेंट, और बहुत ही क्रूअल का मतलब दुष्ट, निर्दयी, है ना, जिसके अंदर कोई दया ना हो उसको बोलते हैं क्रूअल। टायरेंट का मतलब होता है तानाशाह, मतलब जिस जैसा उसने बोल दिया वैसा ही होगा, है ना, पब्लिक की नहीं सुनता था, उसके मन में जो आता था वही वो करता था, तानाशाह था, टायरेंट था। टायरेंट का मतलब होता है अपनी मनमर्जी चलाने वाला, है ना। तो ये जो डियोनाइसस था ये बहुत ही रईस राजा था, बहुत ही क्रूर टायरेंट था, मतलब दुष्ट तानाशाह था, अपनी मर्जी चलाता था। हु रूल्ड ओवर साइरेकस, जो कहाँ पर शासन करता था, साइरेकस में शासन करता था। साइरेकस क्या है भाई, one of the kingdom of Greece, Greece देश का एक राज्य है, किंगडम का मतलब राज्य है ना। साइरेकस क्या है, एक स्टेट है, ग्रीस कंट्री का एक स्टेट है। और जहां पर रूल कौन करता था, यहाँ पर रूल करता था डायनासस। डायनासस यहाँ पर रूल करता था, बहुत ही रिच था, लेकिन कैसा था, क्रूअल टायरेंट था, मतलब तानाशाह था, बहुत ही दुष्ट राजा था, है ना।
इन हिज किंगडम, उसके राज्य में क्या होता था, there were two young man called Damon and Pythias. उसके जो किंगडम में, उसके राज्य में दो राजा, टू यंग मैन थे, दो नौजवान थे, जिनका नाम क्या था, डीमन और पैथियास। इन्हीं की हम स्टोरी पढ़ने वाले हैं, है ना। उसके राज्यकाल में ये दो लोग रहा करते थे, है ना, उसके किंगडम में। The two were great friend, और ये दोनों जो डीमन और पैथियास है, दोनों क्या थे, बहुत ही ग्रेट फ्रेंड थे, बहुत बड़े महान दोस्त थे, पक्के दोस्त थे, सच्चे मित्र थे। And were hardly ever seen apart, और हार्डली मतलब ना के बराबर वे देखे जाते थे, अपार्ट मतलब अलग अलग, हमेशा साथ में ही दिखाई देते थे, ना के बराबर ऐसा होता था कि वो अलग अलग दिखाई दे, है ना। If Damon did not go to visit Pythias, अगर डीमन मिलने नहीं जाता था, है ना, विजिट करने नहीं जाता था पैथियास को, देन तो Pythias came to see Damon, तो पैथियास ही आ जाता था डीमन से मिलने के लिए। टू सी मतलब उसको देखने के लिए, उससे मिलने के लिए, है ना। अनफॉर्चुनेटली, बस बदकिस्मती से क्या हो गया, एक बार Pythias made Dionysus very angry, तो क्या कर दिया पैथियास ने, डायनासस जो किंग है, है ना, जो किंग है कहाँ का, सायरेकस का, है ना, जो ग्रीस का एक राज्य है, सायरेकस स्टेट है। तो एक दिन पैथियास ने क्या कर दिया, डायनासस को मेड डायनासस वेरी एंग्री, उसको बहुत ज़्यादा नाराज कर दिया। कैसे नाराज कर दिया भाई, by accusing him in public saying that he was a wicked ruler. कैसे नाराज कर दिया, बाय एक्यूजिंग, उस पर एक आरोप लगा के। एक्यूज का मतलब क्या होता है, आरोप लगाना, है ना। उस पर आरोप लगा दिया, बाय एक्यूजिंग हिम, उस पर आरोप लगाते हुए कहाँ पर, इन पब्लिक, पब्लिक के बीच में, लोगों के बीच में उस पर आरोप लगा दिया। क्या, सेइंग दैट, ये कह के कि, ये कहते हुए आरोप लगा दिया कि he was a wicked ruler, वो कैसा रूलर है, एक, एक दुष्ट राजा है, मतलब लोगों पर अत्याचार करता है, अपनी मनमर्जी थोपता है, ऐसा उसने भरे पब्लिक में कह दिया, और जिससे डायनासोस क्या हो गया, बहुत नाराज हो गया। द टायरेंट, टायरेंट मतलब वो, वो तानाशाह, पुट हिम इन प्रिजन, उस तानाशाह ने, उस टायरेंट ने, मतलब इस डायनासोस को ही बोला, तानाशाह ने क्या कर दिया, पुट हिम, उसे डाल दिया, किसको, डायनासोस को, कहाँ पर, जेल में डाल दिया। एंड कंडेम्ड, कंडेम्ड मतलब उसे सजा सुना दिया, condemned him to die in three months, उसे तीन महीने के बाद उसे मौत की सजा सुना दिया। तीन महीने तक जेल में रहेगा और उसके बाद उसे क्या, फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा, ऐसी उसे सजा सुना दिया। इतनी सी बात के लिए। आगे देखो क्या हो गया, क्योंकि वो क्या था, टायरेंट था, तानाशाह था, जैसा वो चाहता था वैसे ही करता था। तो ये पूरी स्टोरी थी अभी। और अब पर्दा खुल रहा है और सीन पहला यहाँ पर आ रहा है। पहले सीन में आपको क्या दिखाई दे रहा, कर्टन्स ओपन, कर्टन ऊपर हो रहा है और डायनासोस, ये जो राजा है, ये राजा, ये आपको दिखाई दे रहा है।
हु, और वो क्या कह रहा है देखो, ये कुछ दो उसके जो सैनिक लोग हैं वो लेके आए हैं सोल्जर्स, इसको पैथियास को यहाँ पर डायनासोस के सामने ऐसा यहाँ पर दिख रहा है आपको, है ना। तो क्या हो गया देखो, डायनासोस क्या कह रहा है, who is this knave. Knave का मतलब क्या होता है, दुष्ट। ये दुष्ट इंसान कौन है भाई, ये नेव कौन है। यू सोल्जर्स हैव ब्रॉट, तुम सोल्जर, तुमने जी जिसे लाया ये दुष्ट कौन है भाई, ऐसा वो पूछ रहा है ना। तो चीफ जेलर जो होता है उसका वो क्या बताता है, जो जेलर है, it is the man you sent us to arrest. ये वही इंसान है जिसके आपने भोजा, भेजा था हमें कि इसे अरेस्ट करने के लिए आपने भेजा था, फॉर स्पीकिंग अगेंस्ट यू, क्योंकि इसने आपके खिलाफ बोला है, है ना। ओ माइटी डायनासस, ओ महान राजा, ऐसा उसके सैनिक कह रहे हैं, है ना। ये वही इंसान है जिसे लेने के लिए आपने भेजा था अरेस्ट करने के लिए, क्योंकि इसने बोला था आपके खिलाफ, speaking against you, O mighty Dionysus, ओ महान राजा, ऐसा उसका सैनिक कह रहा है चीफ जेलर। तो डायनासोस बोलता है सो यू आर, ओ सो का मतलब है तो यू आर द वन, तुम ही हो वो, तुम ही हो वो, तुम ही हो वो दैट स्पोक अगेंस्ट मी, जिसने मेरे खिलाफ बोला था, तुम ही हो वो जिसने मेरे खिलाफ बोला था। The great king of Syracuse, एक साइरकस के महान राजा के खिलाफ, है ना। Tell me what you have dared to say against my good name, है ना, तुमने हिम्मत कैसे की, what, what you have dared, तुमने हिम्मत क्यों की, to say against my good name, मेरे अच्छे नाम चल रहा था, मेरा अच्छा जो मशहूर नाम था उसके खिलाफ तुमने ये सब कहने की हिम्मत कैसे की, ऐसा वो कह रहा है। तो पैथियास क्या बोलता है, पैथियास वहां का एक नौजवान, वो क्या बोलता है, all I I spoke was the truth, जो कुछ मैंने कहा, जो कुछ मैंने कहा वो क्या था, एक सच था। That although you are powerful, और वो क्या है, जो कुछ मैंने कहा वो सच था, वो क्या है, दैट की हालांकि, ऑल्दो मतलब हालांकि, यू आर पावरफुल, तुम तो एक पावरफुल हो, you are a cruel and foolish king, तुम क्या हो, एक क्रूअल भी हो, मतलब बहुत क्रूर हो, अत्याचारी, एंड बेवकूफ राजा भी हो, ऐसा वो कह रहा है, है ना। क्रूअल बिकॉज, क्रूअल इसलिए, तुम क्रूअल क्यों हो, क्रूअल इसलिए कि you rule with a fierce army, क्योंकि तुम एक क्रूर आर्मी के साथ शासन करते हो, है ना, जबरदस्ती करते हो लोगों के साथ, है ना, और आपकी आर्मी भी क्या करती है, जबरदस्ती करती लोगों के साथ, है ना, इसलिए आप क्रूर हो। फुलिश बिकॉज, फुलिश इसलिए हो, बेवकूफ़ इसलिए हो कि your people serve you out of fear, not because they respect and love you. आपके जो, अ, अ, आप फुलिश इसलिए हो क्योंकि आप योर पीपल सर्व यू, आपके जो लोग हैं, आपकी जो जनता है आपको सर्व करती है, मतलब आपका सम्मान करती है, आपके कहे अनुसार चलती है, आउट ऑफ फियर, आपके डर की वजह से, serve you out of fear, डर की वजह से आपका सम्मान करती है, आपको सर्व करती है। Not because your they respect and love you, वो आपकी रिस्पेक्ट नहीं करते और लव भी नहीं करते, आपसे डरते हैं इसलिए आपकी इज्जत करते हैं, आपको आपकी सेवा, सेवा करते, सर्व करते हैं ना। अ गुड रूलर, एक अच्छा राजा, वुड होना चाहिए। आगे वो कह, कह ही रहा है और कुछ कहने ही वाला था कि डायनासोर को गुस्सा आ गया और डायनासोर राजा जो था, किंग था, उस वो क्या कहता है, साइलेंस, शांत हो जाओ, ऐसा वो कह रहा है। आई हैव हर्ड इनफ, मैंने बहुत कुछ सुन लिया। Because of your insolent word you shall learn how powerful, powerful I truly am, क्योंकि तु, because of your insolent word, तुम्हारे इस असभ्य शब्दों की वजह से, इंसोलेंट वर्ड मतलब असभ्य, मैनरलेस वर्ड की वजह से, यू शैल लर्न, तुम्हें अब मैं सबक सिखाऊँगा और ये बताऊँगा, तुम्हें ये सिखा बताऊँगा कि how powerful I truly am, कि मैं वास्तव में कितना ज़्यादा पावरफुल हूँ, ऐसा वो कह रहा है। You will be thrown into prison, तुम्हें जेल में डाल दिया जाएगा। And at the end of the three months, और मह-, तीन महीने के बाद, तीन महीने के अंत में, you will be put to death, तुम्हें फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा, तुम्हें डेथ पर चल-, लटका दिया जाएगा। You will be put to death का मतलब तुम्हें मौत की सजा सुना दी जाएगा, फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा, ऐसा वो कह रहा है, ठीक है। तो डीमन एंटर करता है उस बीच में, जो, अ, है डीमन है ना, वो एंटर करता है, पैथियास का दोस्त है जो डीमन, वो एंट्री करता है बीच में स्टेज में, और क्या कह रहा है वो, प्लीज माइटी किंग, कृपा करें ये महान राजा, स्पेयर हिज लाइफ, इसकी जिंदगी बख्श दो। स्पेयर हिज लाइफ का मतलब, स्पेयर मतलब बचा दो, सेव करो, इसकी जिंदगी बख्श दो। My friend Pythias is a stranger here, मेरा जो दोस्त है पैथियास वो यहाँ अजनबी है, स्ट्रेंजर है। And he did not know, और मुझे वो नहीं जानता, it was against the law to criticise you in public, ये नियम के खिलाफ है, है ना, ये कानून के खिला-, खिलाफ है to criticise you in public. Criticise का मतलब क्या होता है, बुराई करना, है ना, किसी की निंदा करना, है ना, कि आपकी इस पब्लिक के बीच में निंदा करना क्या है, एक रूल के खिलाफ है, ये इसे मालूम नहीं, क्योंकि ये तो क्या है, स्ट्रेंजर है, ये ही डिड नॉट नो, ये नहीं जानता था, है ना, ये नहीं जानता था कि आपके खिलाफ पब्लिक में आपको नि-, आपकी निंदा करना क्या है, एक अपराध है, है ना, कानून के खिलाफ है। तो डायनासस क्या बोलता है, in my kingdom my word is law. अब मैंने कह दिया उसे प्रिजन में डालना है, तीन महीने के बाद फांसी होगी, तो अब मेरा जो वर्ड है ना, माई इन माई किंगडम, मेरे राज्य में मेरे वर्ड ही क्या है, मेरा लॉ है, कानून है। अब मैंने कह दिया तो वैसा ही होगा, वो कह रहा है। He will learn this और ये चीज़ इसे सिखाई जाएगी द हार्ड वे, बहुत कठोर तरीके से, है ना। एंड आफ्टर हिज डेथ, और इसकी डेथ के बाद other will think twice before speaking against the mighty Dionysus, है ना। वो क्या कह रहा है, एंड आफ्टर हिज डेथ, और इसकी मौत के बाद अदर्स, जो दूसरे लोग हैं, विल थिंक ट्वाइस, वो दो बार सोचेंगे, बिफोर स्पीकिंग अगेंस्ट, बोलने के पहले, अगेंस्ट मतलब किसके खिलाफ, द माइटी डायनासोस, इस महान डायनासोस के खिलाफ बोलने से लोग क्या करेंगे, दो बार सोचेंगे इसकी मौत के बाद, यानी लोगों में इतना खौफ फैल जाएगा, डर फैल जाएगा, ऐसा वो कह रहा है। तो पैथियास क्या कहता है, पैथियास क्या कहता है, King Dionysus I must accept your harsh law, मैं आपका जो एक इतना क्रूर जो नियम है, हार्श लॉ है, इसे जरूर एक्सेप्ट करूँगा, ऐसा वो कहता है, स्वीकार करूँगा। But I ask a fair favour of you, but I ask a favour of you, है ना, लेकिन मैं आप, आपसे कुछ फेवर चाहता हूँ, आपका कुछ, म, आपके तरफ से कुछ छूट चाहता हूँ, ऐसा वो कह रहा है। I ask that you let me return to my country, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप क्या करो, मुझे जाने दो वापस मेरे गांव जाने दो। एंड बिड गुड बाय, और मुझे बिड मतलब कहने दो, गुड बाय किसको, एक बार अंतिम विदाई लेने दो, किससे, टू माई ओल्ड मदर, मेरी बूढ़ी माँ से, एंड यंगर सिस्टर, और मेरी छोटी बहन से क्या करने दो, मुझे विदा लेके आने दो, है ना, ऐसा वो कह रहा है। They will be alone in the world, वो इस दुनिया में अकेले पड़ जाएंगे, with no one to look after them after I died, क्योंकि विद नो वन कोई भी नहीं होगा, टू लुक आफ्टर देम उनकी देखभाल करने के लिए, आफ्टर आई डाई मेरे मर जाने के बाद। लुक टू लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है, देखभाल करना, है ना। Let me make some arrangement, मुझे कुछ व्यवस्था करने दो, फॉर देम उनके लिए, है ना। देन और उसके बाद I will return to receive my punishment, मैं वापस आ जाऊंगा, आई विल रिटर्न, है ना, मैं वापस आ जाऊंगा, टू रिसीव लेने के लिए, माई पनिशमेंट अपनी सजा लेने के लिए, अपनी सजा भुगतने के लिए, ऐसा वो कह रहा है। कौन, पैथियास, ठीक है। तो डायनासोस क्या बोलता है, जो राजा है, किंग है, वो क्या कहता है, यू एक्सपेक्ट, तुम ये अपेक्षा कर रहे हो, मी मुझसे, टू बिलीव कि मैं ये मान लूंगा, दैट कि if I let you go, अगर मैं तुम्हें जाने दूं, यू विल रिटर्न, कि तो तुम वापस आ जाओगे। तुम मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं तुम्हारी बात को मान जाऊंगा कि अगर मैं तुम्हें जाने दिया तो तुम वापस आ जाओगे, ऐसा वो कह रहा है। हाँ, guards throw this criminal into prison, hey guards इस क्रिमिनल को जेल में डाल दो, इस अपराधी को, ऐसा वो कह रहा है। तो फिर डीमन जो इसका दोस्त है पैथियास का, वो बीच में आता है और वो क्या बोलता है, wait king, wait great king, रुको महान राजा रुको, my friend Pythias is an honest man, मेरा दोस्त जो पैथियास है ये एक ईमानदार इंसान है, है ना।
If he promises to return, अगर वो वादा कर रहा है वापस आने का, he will keep his word, तो अपने शब्दों की वो लाज रखेगा, है ना, उसे ज़ाया नहीं होने देगा, है ना। If he does not return, अगर वो वापस नहीं आता है, then on the day, on the day मतलब उस दिन, of his execution, on the day of his execution मतलब उसकी सजा के दिन, उसकी मौत के दिन, है ना। एक्सक्यूशन का मतलब क्या होता है, मौत के दिन या मृत्यु दंड, दंड के दिन। I will take his punishment of death, अगर वो वापस नहीं आता है तो मैं क्या करूंगा, उस दिन, उसके एक्सक्यूशन के दिन, एक्सक्यूशन मतलब सजा के दिन, मैं क्या कर लूंगा, उसकी पनिशमेंट ले लूंगा, मौत की सजा मैं ले लूंगा, पनिशमेंट ऑफ डेथ। ऐसा कौन कह रहा है भाई, डीमन कह रहा है ना, किससे, डायनासस के, कि अगर पैथियास वापस नहीं आया तो उसके बदले मैं क्या करूंगा, उसकी बदले मैं सजा भुगत लूंगा, मुझे आप मौत की सजा दे देना, ऐसा कहता है। तो डायनासस क्या बोलता है, वेल ठीक है, क्या बोलता है डायनासस, वेल ठीक है, if you are foolish enough, अगर तुम इतने ही बेवकूफ हो, टू टेक हिज प्लेस, कि इसकी जगह लेना चाहते हो, then you deserve this death, तो तुम ये इस मौत के हकदार हो, ऐसा वो कह रहा है। Throw Damon into prison instead, तो अब क्या करो, डायनासस को जान दो, थ्रो डीमन, डीमन को डाल दो इनटू प्रिजन, जेल में, इंस्टीड का मतलब के बदले, किसके बदले, डायनासस के बदले, इंस्टीड का मतलब होता है के बदले, है ना, उसके बदले। तो पैथियास जो है अब वो क्या बोल रहा है, thank you Damon my friend, thank you Damon my friend, I will feel better, मैं क्या करूंगा, थोड़ा सा अच्छा महसूस करूंगा, after my family has been cared for, अगर मैं अपनी फैमिली की थोड़ी सी केयर कर पाया, थोड़ी सी देखभाल कर पाया, है ना। देन, और उसके बाद आई, और उसके बाद आई सेल रिटर्न, मैं क्या करूंगा, वापस आ जाऊंगा, आई सेल रिटर्न, मैं वापस आ जाऊंगा। I will not let you take my penalty of death, मैं तुम्हें अपनी डेथ की पेनाल्टी नहीं लेने दूंगा, टेक मतलब लेने दूंगा, मैं अपनी पेनाल्टी मतलब सजा, ऑफ डेथ मतलब अपनी मौत की सजा मैं तुम्हें नहीं लेने दूंगा, ऐसा वो कह रहा है, मैं वापस आ जाऊंगा कह रहा है समय पर। तो डीमन क्या बोलता है, आई बिलीव यू, डीमन जो उसका दोस्त है पैथियास, वो क्या बोलता है, मुझे तुम पर भरोसा है my friend, my friend, good luck for your journey, तुम्हें तुम्हारी यात्रा क्या हो, मंगलमय हो, तुम्हारी यात्रा शुभ हो, ऐसा वो कह रहा है। दे शेक हैंड, और इस तरह से वो हाथ मिलाते हैं। फिर क्या हो रहा है, देखो यहाँ ब्रैकेट में कुछ बताया हुआ है, पैथियास रिटर्न होम, पैथियास घर चला जाता है वापस। He had a safe and speedy trip, वो अब उसकी यात्रा बड़ी अच्छी रहती, बहुत स्पीड से जाता है, है ना, और बहुत सेफली तरीके से चले जाता है, वापस जाते टाइम कोई दिक्कत नहीं आती। He got his sister married to a good man, और वापस जाकर पीथियास क्या करता है, अपने सिस्टर की शादी करा देता है टू अ गुड मैन, एक अच्छे इंसान के साथ।
बैड गुड बाय, और बैड का मतलब होता है कहना, है ना, बिड की सेकेंड फॉर्म होती है बैड, है ना, बिड यानी भी कहना और बैड यानी भी कहना है, सेकेंड फॉर्म है, पास्ट फॉर्म है ना। और वो गुड बाय कह देता है to his mother and sister, और अपनी मदर और सिस्टर को गुड बाय कहता है of his journey back to Syracuse, और on his journey back to Syracuse, और वो अपनी वापस सायरेकस के लिए वहाँ से जर्नी स्टार्ट कर देता है, निकल जाता है। हावेवर, हालाँकि ऑन हिज वे बैक, वापस आते समय उसके रास्ते में ही रैन इनटू, रैन इनटू का मतलब उसे सामना करना पड़ता है किस चीज़ का, स्टॉर्म्स मतलब बहुत सारे तूफान का, एंड वाइल्ड एनिमल जंगली जानवरों को काफ़ी सामना, जंगली जानवरों का भी काफ़ी सामना करना पड़ता है वापस आते समय। एंड देन इनटू थीव्स, और कुछ चोर जो डाकू लोग हैं उनसे भी इसे जूझना पड़ता है, है ना। द थीव्स जो डाकू लोग रहते हैं, जो चोर लोग रहते हैं, टुक ऑल ही हैड, जो उसके पास रहता है सारा सामान उससे छीन लेते हैं, and left him tied up in ropes, और उसे रस्सियों में बाँध कर उसे छोड़ देते हैं। लेफ्ट मतलब छोड़ देते हैं, उसे बंधा हुआ, रस्सियों में बंधा हुआ हालत में उसे छोड़ देते हैं, ऐसा होता है, है ना। आगे क्या होता है देखो, सीन दूसरा आता है, दूसरा सीन चालू होता है, और अब क्या हो रहा है, डायनासस क्या बोलता है, Dionysus enters with his followers, अपने पूरे फॉलोअर्स साथियों के साथ डायनासस एंटर होता है कक्ष में अपने सभा में, और डायनासस क्या बोलता है, so Damon the day for the execution is almost here. Execution का मतलब सजा का जो दिन है ना, वो जो तुम्हारी पनिशमेंट का जो दिन है ऑलमोस्ट हियर, अब वो आ ही चुका है ना। डू यू स्टिल थिंक, क्या तुम्हें अभी भी लगता है पैथियास विल रिटर्न, कि पैथियास वापस आएगा, ऐसा तुम्हें अभी भी लगता है? तो डीमन क्या बोलता है, my friend is loyal and will come if he can, मेरा दोस्त क्या है, लॉयल है, वफादार है, एंड विल कम, और वो जरूर आएगा, इफ ही कैन, अगर वो आ सकेगा तो, अगर वो आ सकता होगा तो जरूर आएगा। इफ नॉट, अगर नहीं आया, I will gladly die in his place, तो मैं खुशी से मर जाऊँगा उसकी जगह पे, है ना, उसके बदले मैं ही खुशी से मर जाऊँगा, ऐसा वो कह रहा है। तो डायनासोर क्या बोलता है, then you are foolish beyond belief, इसका मतलब तुम बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ हो। बियॉन्ड बिलीफ मतलब जितना मैंने सोचा था, जितना मैंने समझा था, उससे भी ज़्यादा तुम क्या हो, बेवकूफ़ हो। Pythias has cheated you, Pythias ने तुम्हें चीट किया है, धोखा दिया है। I will see that you die in his place, अब मैं देखता हूँ कि तुम उसकी जगह पर मरते हो या नहीं। कर्टन्स डाउन, और कर्टन गिरते हैं, पर्दे गिर जाते हैं। आगे देखो क्या हो रहा है फिर। सीन तीसरा यहाँ पर देखने को मिलता है, पैथियास कम्स क्राउलिंग। इस तीसरे सीन में देखने को क्या मिलता है कि पैथियास आ रहा है रेंगते हुए, रास्ते में पता नहीं उसे चोरों ने बाँध दिया था रस्सियाँ, अब वो चल नहीं पा रहा है, रस्सियाँ बंधी हुई है, तो रेंगते हुए क्राउल करते हुए आ रहा है in front of the curtain, curtain के सामने ऐसा आते हुए दिखाया है। He is tied up in ropes, वो रस्सियों से बंधा हुआ है। His feet are still shackled, और उसके जो पैर है अभी भी क्या है, सेकल्ड है, मतलब उसमें बेड़ियाँ बंधी हुई है, आयरन से कुछ लोहे की कुछ बेड़ियाँ वहाँ पर उसके पैरों में बंधी हुई है। He is hurt and bleeding, वो बहुत ज़्यादा हर्ट है, दुखी है, और ब्लीडिंग मतलब उसके बॉडी से कुछ खून निकल रहा है, एंड कवर्ड इन डस्ट, और धूल से बिल्कुल सना हुआ है। ऐसी स्थिति में वो ऐसा यहाँ पर दिखा रहा है स्टेज पे वापस आते हुए, है ना। तो पैथियास अब क्या बोल रहा है, देखो, ओ how many obstacles have slowed my return. Pythias जो है, जो कि जो फ्रेंड है जो वापस आ रहा है अपनी जर्नी इस डीमन के बदले अपनी सजा भुगतने के लिए, है ना, क्योंकि पैथियास को ही वो पनिशमेंट मिली थी, अपनी पनिशमेंट लेने के लिए वो आ रहा है ना। तो वो क्या कह रहा है, ओ how many obstacle have slowed my return. वो अपने मन में भगवान से बात करते हुए क्या कह रहा है, कितने सारी ऑब्स्टेकल ने मेरी जर्नी को, मेरे रिटर्न को, मेरी वापसी को क्या कर दिया है, स्लो कर दिया। ऑब्स्टेकल मतलब बाधाओं ने, है ना। व्हाई डिड दोज, क्यों those thieves have to tie me up, वो जो थीव्स थे, चोर लोग थे, have to tied me up, उन्हें मुझे क्यों बांधना पड़ा भाई, ऐसा वो कह रहा है। I begged them to take everything but let me be free to go back to Syracuse. Syracuse शहर की तरफ आ रहा है वो, है ना। वो क्या कह रहा है ऊपर भगवान से बात करते हुए, आई बेग्ड देम, मैंने उनसे बहुत ज़्यादा भीख भी मांगी, बहुत विनती की, टू टेक एवरीथिंग, कि तुम सब कुछ ले लो, but let me be free, लेकिन मुझे आज़ाद कर दो, to go back to Syracuse, मुझे वापस सायरकस जाने के लिए मुझे क्या कर दो, लेट मी बी फ्री, मुझे आज़ाद कर दो। बट दे वुडंट, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। How will I get there in time to save Damon, how will I get there मतलब मैं वहाँ कैसे पहुँच पाऊँगा, इन टाइम, समय से पहले, टू सेव डीमन, डीमन को बचाने के लिए, नहीं तो मेरे बदले तो डीमन ही मर जाएगा, है ना, ऐसा वो सोच रहा है। और क्या कह रहा है आगे वो पर्दे के सामने, he will surely think I have deserted, he will surely think, वो जरूर ऐसा सोच रहा होगा, है ना, आई हैव डिजर्टेड, कि मैंने उसे क्या कर दिया, अकेला छोड़ दिया, आई हैव डिजर्टेड हिम, मैंने उसे अकेला छोड़ दिया, उसे धोखा दे दिया, ऐसा वो सोच रहा होगा। ओ my friend, if only I could untie this ropes, अगर मैं इन्हें, इन रोप्स को, इन रस्सियों को अनटाइड कर पाऊँ तो I would be with you in a trice, तो मैं वहाँ पर, वो क्या, वो रस्सियों में बंधा हुआ है, वो क्या बोल रहा है, अगर मैं इन रस्सियों से को अनटाई कर लूँ, छोड़ पाऊँ, तो I would be with you, तो मैं तुम्हारे साथ होऊँगा, इन अ ट्राइस मतलब थोड़े ही समय में, बड़े जल्दी तुम्हारे साथ होऊँगा, ऐसा वो इमेजिन करते हुए पर्दे के सामने कह रहा है। और वापस कहाँ पर आ रहा है, सायरकस शहर की तरफ बढ़ रहा है, ऐसा दिखाया। और आगे क्या दिखाया है, ही स्ट्रगल्स, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता है, जूझता है विद द नॉट्स, जो रस्सियाँ बंधी हुई है उसकी गांठों से बहुत जूझता है, एंड फाइनली अनटाइज देम, और उन्हें खोल लेता है, एंड स्टैंड्स फ्री, और आज़ाद हो जाता है, ऐसा दिखा हुआ है। फिर पैथियास के बारे में फिर क्या बताया, if I run fast enough I might reach Cyricus in time. Pythias फिर क्या कह रहा है, स्क्रीन के सामने दिख रहा है, नाटक प्ले हो रहा है, वो क्या कह रहा है, अगर if I run fast enough, अगर मैं बहुत तेज दौड़ा है ना, तो आई माइट रीच, तो मैं शायद पहुँच जाऊँगा सायरेकस इन टाइम, मैं सायरेकस पहुँच जाऊँगा इन टाइम मतलब समय से पहले। He runs off the stage, और वो स्टेज की तरफ वहाँ से भागता हुआ दिखा रहा है, है ना, स्टेज की तरफ भागता हुआ वहाँ से वो दिखा रहा है पर्दे पर। कर्टन्स ओपन, और कर्टन अब खुलने लगते हैं, है ना। ये एक तरफ से स्टेज की तरफ भागता दिखा रहा है, अब स्टेज पे क्या सीन चल रहा है, चल रहा है वो अभी यहाँ पर दिखाया गया है ना। अब कर्टन्स खुलते हैं, अ क्राउड हैज गैदर्ड, और एक भीड़ जमा हो चुकी है near a platform where the execution is to made, मतलब जहाँ पर सजा, जहाँ पर मौत की सजा होने वाली, जहाँ फांसी पर लटकाया जाने वाला है, है ना, डीमन को पैथियास के बदले, उस प्लेटफॉर्म पे, उस जगह पर, है ना, बहुत सारी भीड़ गैदर्ड हो जाती है। आगे क्या होता है देखो, और वो भीड़ में से एक इंसान क्या कहता है, पहला इंसान क्या कहता है, it is terrible day when Damon, one of our most liked citizen, should die at the command of the cruel king king. It is terrible day, ये बड़ा घटिया दिन है, बड़ा बुरा दिन है, जब डीमन जो कि हमारा मोस्ट लाइक्ड सिटीजन है, सिटीजन मतलब निवासी, यहाँ रहने वाला जो हमारा साथी जो है, बहुत ही पसंदीदा हमारा सिटीजन है, साथी है, शुड डाई, उसे मरना पड़ेगा, at the command of the cruel king, एक बुरे किंग, एक दुष्ट किंग, एक राजा के कमांड पर, आदेश पर उसे क्या करना पड़ेगा, मरना पड़ेगा उसके ऑर्डर पर, है ना। और सेकंड पर्सन क्या बोलता है, श्श, शांत रहो, you don't want to go the same way, क्या तुम भी उसी रास्ते पर जाना चाहते हो क्या, ऐसा वो कह रहा है। पीपल बो टू डायनासस, जो सारे के सारे लोग हैं वो झुकते हैं नीचे डायनासस के सामने, एज ही वॉक्स, जैसे ही वो आगे बढ़ता है, है ना, अपने सीट की तरफ, with his followers to a seat, है ना, अपने फॉलोअर के साथ सीट की तरफ बढ़ता है, नियर द प्लेटफॉर्म, जो कि प्लेटफॉर्म के पास ही वो सीट बनी हुई है ना। जैसे देखो ये रेज्ड प्लेटफॉर्म है, है ना, यहाँ पर इसे लटकाया जाना है और ये बाजू में यहाँ सीट है उसकी, यहाँ राजा बैठ रहा है और इस सब चीज़ देखने वाला है। आगे देखो क्या होता है, है ना। हाँ, फिर क्या होता है, सेकंड पर्सन, हाँ, डायनासस क्या बोलता है, ब्रिंग द प्रिजनर। डायनासस जो राजा है, ये है राजा, ये आदेश क्या बोलता है, लेकर क्या, प्रिजनर मतलब अपराधी को, जेलर को, जो कैदी को लेकर क्या, प्रिजनर मतलब कैदी को, अपराधी को। एंटर डीमन, डेमन को वहाँ पर एंटर होता है। You are a fool to take Pythias place, Damon Now get ready to die. तो डायनासोस क्या बोलता है, यू वर अ फूल, तुम एक बेवकूफ थे, है ना, टू टेक पैथियास प्लेस, कि तुमने पैथियास की जगह ले ली डीमन, ऐसा वो कह रहा है, डीमन तुम फूल से। Now get ready to die, अब तैयार हो जाओ मरने के लिए। एंटर एक्स एक्सक्यूजनर विथ एक्स, जो एक्सक्यूजनर होते हैं, जो सजा सुनाने वाले लोग हैं, वो एक्स मतलब एक कुल्हाड़ी लेकर के वहां पर पहुंच जाते हैं ना। आगे क्या होता है देखो, पहला इंसान क्या बोलता है जो भीड़ में से, वो क्या बोलता है, लुक देयर इजंट इट, तुम्हें दिखा, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है कुछ, पॉइंटिंग ऑफ स्टेज, स्टेज की तरफ पॉइंट करता है, उंगली दिखाते हुए एक इंसान कहता है अरे देखो कोई आ रहा है भाई, ऐसा वो कुछ कह रहा है। सेकंड पर्सन बोलता है यस इंडीड, हाँ रियली, इंडीड मतलब really, yes really it is, I can't, I can't believe it, मुझे इस पर विश्वास नहीं हो रहा है। Pythias came running up, Pythias क्या आता है, आता है दौड़ते हुए अप टू द प्लेटफॉर्म, इस प्लेटफॉर्म की तरफ जहां फांसी की सजा सुनाई जानी है, इस ऊंचे प्लेटफॉर्म पर, इस जगह पर दौड़ते हुए आता है। Pythias came running up to the platform where, जहां पर the execution is to take place, जहां पर मौत की सजा दी जानी थी, उस वहां पर दौड़ते हुए आता है और क्या कह रहा है पैथियास, क्या कहता है, वेट, रुको, स्टॉप द एक्सक्यूजन, इस सजा को रोक दो, आई एम हियर, मैं यहाँ आ चुका हूँ। वन ऑफ डायनासस फॉलोअर्स, और डायनासोस का एक फॉलोअर्स है, उसका जो फॉलो करता है, उसकी बात मानता है, उसका एक साथी डायनासोस राजा का, वो क्या कहता है, इट्स पैथियास, अरे ये तो पैथियास है, ऐसा वो कहता है। डायनासोस का एक फॉलोवर है जो साथी है। One of Dionysus it's Pythias, है ना, वो क्या कहता है, पैथियास कहता है फॉलोवर। और अनादर दूसरा फॉलोवर जो है डायनासोस का फॉलोवर मतलब उसका सेवक, उसकी सेवा करने वाला, वो क्या कहता है, he is return to Syracuse, ये ही हैज रिटर्न, ये वापस आ चुका है। कहाँ पर, सायरेकस में वापस आ चुका है। पैथियास क्या बोलता है, ओ डिमन, ओ डिमन, अपने दोस्त को बोलता है, ओ डिमन आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर दो। I set off from home well in time, मैं घर से निकल गया था काफ़ी समय से पहले ही मैं निकल गया था। हावेवर, हालांकि there were so many problems that I got delayed, हालांकि मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम आई जिसकी वजह से मैं क्या हो गया, लेट हो गया माय फ्रेंड, ऐसा वो कह रहा है। But here I am now, लेकिन अब मैं यहाँ पर पहुँच चुका हूँ, ऐसा वो कह, हाँ my friend but here I am now, अब मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, है ना, अब मैं यहाँ पर हूँ। I would have never forgiven myself if I had not been able to reach in time. I would have never forgiven myself, मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाता if I had not been able to reach in time, अगर मैं, मैं यहाँ समय से पहले पहुंचने में समर्थ नहीं हो पाता, अगर मैं यहाँ समय पर नहीं पहुंच पाता समय से पहले, तो मैं अपना आप को कभी माफ़ नहीं कर पाता, ऐसा वो कह रहा है। Let me take my place, अब मुझे अपनी जगह लेने दो डीमन, अब तुम हट जाओ, मुझे ये सज़ा भुगतने दो। तो डीमन क्या बोलता है, आई न्यू, मैं जानता था, यू वुड कम बैक, कि तुम वापस आओगे, if you had life in you, अगर तुम जिंदा हो, अगर तुम्हारे अंदर लाइफ है, जिंदगी है, तुम जिंदा हो तो तुम जरूर आओगे, माय फ्रेंड, ऐसा वो कह रहा है मेरे दोस्त। आई टोल्ड डायनासोस टू, और मैंने यही चीज़ डायनासोस से भी कहा था, एम्ब्रेसिंग हिम, मतलब उसे थोड़ा सा निहारते हुए कह रहा है वो। चीफ जेलर क्या बोलता है, किसे कह रहा है, टू डायनासोस, डायनासोस से जो चीफ जेलर है वो क्या कह रहा है, एक बड़ा सा जेलर, वो क्या कह रहा है, shall Pythias be slain instead of Damon. Slain ये क्या है स्टूडेंट, स्लेन का मतलब होता है किल, है ना, स्ली की सेकंड फॉर्म है स्लेन, है ना। क्या हमें पैथियास को किल कर देना चाहिए, उसे फांसी पर चढ़ाने देना चाहिए इंस्टीड ऑफ डीमन, डीमन के बजाय ऐसा कर दूं, ऐसा वो पूछ रहा है जो चीफ जेलर है डायनासोस से। तो डायनासोस क्या बोलता है, though I have great treasure, हालांकि मेरे पास बहुत बड़ा खजाना है, एंड अ माइटी आर्मी, और एक महान सेना भी है, दीज टू मैन हैव, लेकिन ये जो दो मैन है इनके पास क्या है भाई, हैव समथिंग मोर वैल्यूएबल, लेकिन इनके पास कुछ ज़्यादा ही वैल्यूएबल चीज़ है, कीमती चीज़ है, और वो क्या है, फ्रेंडशिप, दोस्ती। They have taught me a great lesson, इन लोगों ने मुझे बहुत ही एक नया लेसन सिखाया है, सबक सिखाया, एक बहुत बड़ी सीख दी है। Set both of them free, इन दोनों को आज़ाद कर दो, आज़ाद छोड़ दो। द क्राउड चीयर्स, और पूरा का पूरा जो भीड़ है लोगों की वो क्या करता है, खुशियां मनाता है, हिप हिप हुर्रे ऐसा कहता है, चीयर करता है, ठीक है। तो उनकी दोस्ती देखकर जो डायनासोस है इस राजा का भी दिल पिघल जाता है और वो दोनों को क्या कर देता है, आज़ाद कर देता है। तो ये उन दोनों की फ्रेंडशिप की कहानी है, पैथियास और डी, डा, डीमन की, ठीक है। Okay, thank you very much student. अगर आपको video पसंद आई होगी तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको स्टोरी कैसी लगी। Thank you student.